हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और आफ्टर अ लॉन्ग टाइम मैंने एक और रोम यहाँ पर ट्राई की है Mi 11X के लिए, which is MIUI XL ROM। और ये जो रोम है अपने फीचर्स के लिए या फिर परफॉर्मेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। तो इसका जो पूरा एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले चलेंगे सेटिंग्स में और यहाँ पे कुछ ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आप माई डिवाइस में देखोगे तो ये एक्सएल वर्जन है और यहाँ पे लोगो भी देख सकते हो, डिवाइस Mi 11X है और MIUI XL version आपको मिलता है 22.10.26। ऑफ कोर्स ये miui 13 बेस्ड है, टू जी बी मेमोरी एक्सटेंशन है, एंड्रॉयड वर्जन 12 है और ये miui 13 का वर्जन आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हो। एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट नवंबर 2022 से Updated है एंड जो कर्नल है वो नेक्सस अलॉयथ वी टेन आर सी फोर पॉइंट जीरो आपको मिल जाता है, जो कि मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ। एंड इसका एक्सपीरियंस GAMING में कैसा है वो तो आपके साथ मैं आगे शेयर करूंगा ही, बट सबसे पहले एक्सेल इन्फो के अंदर जाते हो तो यहाँ पे आपको Wallpaper सेक्शन देखने को मिल जाते हैं, जो कि टेलीग्राम के अंदर आपको रीडायरेक्ट करेगा। उसके बाद एक्सेल लैब है, फिलहाल के लिए ये जो एक्सेल लैब है वो आपको ब्लैंक देखने को मिलती है। ये आपकी फिल हो जाएगी जब miui 14 बेस्ड इसका अपडेट आएगा फॉर श्योर। और Wallpaper एंड पर्सनलाइजेशन में अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ से वॉलपेपर्स सब के सब रिमूव्ड आपको मिलेंगे। और अगर आप डिस्प्ले में आ जाते हो तो यहाँ पे एंटी फ्लिकर मोड है, कलर स्कीम के अंदर वही सारे ऑप्शंस हैं। डिस्प्ले के अंदर डब्ल्यू क्यू एच डी प्लस का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जो कि बाय डिफॉल्ट सेटअप रहता है, और नया रिफ्रेश रेट यू आई का ऑप्शन है। एंड ए आई इमेज इंजन के अंदर चारों के चारों ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। साउंड एंड टच के अंदर आ जाते हो तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स में आपको डॉल्बी एटमॉस मिलेगा एंड विजुअल इफेक्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बाकी इक्वलाइजर वगैरह आपके ईयरफोन्स के थ्रू वर्क करने वाले हैं। नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर की बात करें तो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में आपको कोई ज़्यादा कस्टमाइजेशंस देखने को नहीं मिलती, वही miui 13 का लेटेस्ट कंट्रोल सेंटर है। और मॉडेड आपको यहाँ पर लॉन्चर देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है इसके ऊपर, तो आप चेक कर सकते हो क्या कुछ आपको नया यहाँ पर चेंज देखने को मिलेगा। ये कुछ फीचर्स हैं, अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स में आप जो है कस्टमाइजेशन काफ़ी अच्छी खासी कर सकते हो। और ये मॉडेड miui का सिस्टम लॉन्चर है, जिसके अंदर ट्रू iOS के रिसेंट्स एनिमेशंस आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी चीज़ें प्रेजेंट है। बैटरी में आते हो तो वही सारे ऑप्शंस है। बैटरी यूसेज आपको मिल जाती है, जो बेसिकली इसकी हेल्थ है वो आप चेक कर सकते हो। एंड बूस्ट चार्जिंग स्पीड है, ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग है, टेम्परेचर है, कितने बार आपने चार्ज किया वो भी ये शो करेगा। एंड अगर आप देखना चाहते हो तो ये मेमोरी एक्सटेंशन का फीचर है। स्पेशल फीचर्स के अंदर अगर आप देखोगे तो miui लैब में ऐप फ्लैश कार्ड्स आपको मिलेंगे एंड फ्लोटिंग विंडो में साइड बार का ऑप्शन है, बट जो कॉन्वर्सेशन बबल्स हैं वो आपको यहाँ पे नहीं मिलते। रोम के स्मूथनेस के ऊपर आएंगे, बट उससे पहले 71% तक आप में से लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ भाई ऐसा क्यों करते हो, चैनल पे पहली बार आए हो, वीडियोस देखते हो तो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब करना, इट्स अ रिक्वेस्ट, और प्लीज़ लाइक करना।
अब स्मूथनेस की बात करें तो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड आप चेकआउट कर सकते हो, कुछ ऐसी मिल जाती है। यूआई काफ़ी तगड़े तरीके से ऑप्टिमाइज्ड है, कोई लैग या फिर स्टटरिंग आपको यूआई के अंदर नहीं मिलता। और ये मॉडेड लॉन्चर की वजह से है, जो एक्सपीरियंस है आपका वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कैसा होने वाला है। तो अगर आप ऐप ओपन या फिर क्लोज करते हो या फिर मल्टीपल ऐप्स ओपन करते हो तो आपको यहाँ पर कोई भी लैग या फिर स्टटरिंग नहीं फेस करना पड़ेगा। हालांकि कुछ ऐप्स आपके में भी क्लोज हो सकते हैं, बट ये जो रैम मैनेजमेंट है ये मैं एक्सेलेंट बोलना चाहूँगा। And you can see that यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं आने वाली। जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी तगड़ी है। एंड जो iOS रिसेंट्स में है इसमें भी कोई ग्लिचेस आपको देखने को नहीं मिलते। As you can see two recents आपको मिल जाते हैं iOS के। एंड यहाँ पे जो स्टॉक कैमरा यूज़ किया गया है वो आप चेकआउट करोगे तो लाइका का कैमरा है। और ये जो लाइका का कैमरा है ये नॉर्मल कैमरा आपको नहीं मिलता, यहाँ पे आपको फोर के ट्वेंटी फोर एफ पी एस वगैरह का ऑप्शन मिलता है, जो कि अभी के लिए तो यहाँ पे डिसेबल्ड है, I don't know why. But यहाँ पे मोड्स आपको अच्छे खासे देखने को मिलते हैं। ये एक एडवांस्ड कैमरा है जिसमें अगर आप देखोगे तो ये जो फीचर्स हैं आपको सुपर मून वाले और कॉम्पैक्ट मिरर वाले सब कुछ मिलते हैं। ए आई वाटरमार्क है, स्टिकर्स अवतार है, व्लॉग प्रो मोड आपको मिल जाएगा। सो हाईली आपको यहाँ पर जो है एडवांस्ड कैमरा मिल जाता है MIUI का। बेसिकली लाइका एडिशन है बट MIUI का ही कैमरा है, आप यहाँ पे इसको बोल सकते हो। ज़रूरी चीज़ें मैं आपको चेक करवा देता हूँ, बट उससे पहले एक चीज़ ज़रूर बताऊंगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना आपको इनहेंस्ड कीबोर्ड देखने को मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है भाई। यहाँ पे जो इसका एक्सपीरियंस है ना वो नेक्स्ट लेवल होने वाला है टाइपिंग का। थीम के अंदर अगर आप देखोगे तो सिस्टम ऑटो के अंदर ये आपको थीम मिल जाएगी। और डायनेमिक कलर वाली मैंने सिलेक्ट नहीं की, इसके अंदर जो यहाँ पे स्पेस है वो उतनी बेटर आपको नहीं मिलती जितनी इसके अंदर बाय डिफॉल्ट जो आपको मिलती है। ये जो बेटर है और इसको आप ट्राई कर सकते हो। अब सबसे पहले आपका जो डिवाइस है वो यहाँ पे सर्टिफाइड है। उसके बाद यहाँ पे वाइड वाइन एल वन आपको देखने के लिए मिल जाता है जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। थ्री डी मार्क के स्कोर्स आप देख सकते हो एंड गीक बेंच फाइव के स्कोर्स आप देख सकते हो, जिसमें सिंगल कोर स्कोर काफ़ी लोअर मैं बोलना चाहूँगा फिलहाल के लिए, बट अब एक्चुअल परफॉर्मेंस कैसी है वो आगे आपको बताता हूँ। एंड ये आपको चार्जिंग स्पीड मिल जाती है। अब भाई मैंने इसको हंड्रेड परसेंट तक चार्ज कर लिया एंड जो बैटरी कंजप्शन है वो मैं आपको अभी दिखा नहीं सकता, और वो मैंने कैप्चर किया था बट स्क्रीनशॉट लेना भूल गया। बट मैं आपको कंजप्शन बताऊं तो नॉर्मल यूसेज में मेरे को 14% पर आवर के आसपास कंजप्शन मिला है बैटरी का। एंड जो यहाँ पे आइडल ड्रेन है वो काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, मेरे को कोई मेजर यहाँ पे ड्रेन नहीं मिला ड्यूरिंग द नाइट, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। एंड ये आपको सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ मिलता है जिसमें 94% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल करता है। और मेरा डिवाइस Mi 11X है तो ऑफकोर्स यहाँ पे 2.74 गीगाहर्ट्ज़ तक ही ये जो है Maximum CPU clock speed show करता है। I don't know why but यहाँ पे ये इशू मेरे को काफ़ी सारी MIUI रोम्स के अंदर मिला है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो फोटोज़ वगैरह के अंदर भी आपको स्पूफिंग देखने को मिलती है। अब BGMI की बात करें तो भाई दो राय है मेरी इसके अंदर GAMING के लिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताऊँ तो नॉर्मली अगर आप GAMING करना चाहते हो, मैं बात कर रहा हूँ अगर आप गाड़ी वगैरह नहीं चलाना चाहते यहाँ पे, और BGMI के अंदर अगर आप गाड़ी चलाओगे ना तो आपका जो FPS है वो लिटरली 66 के आसपास भी आ जाता है समटाइम्स। तो मैं उसको थोड़ा मेजर लैग बोलना चाहूँगा क्योंकि 90 FPS आपको मिल जाता है इस रोम के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट। तो FPS आपको वहाँ पर ड्रॉप देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। बट अगर मैं दूसरी साइड से बात करूँ, आपके आसपास अगर क्लोज रेंज में एनिमीज़ भी हैं और आप लैंड के ऊपर बेसिकली खेल रहे हो तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। जो FPS है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आपको मिल जाते हैं। हालांकि माइनर सा लैग होता है, स्टटरिंग होती है, बट मैं उसको जो है मेजर नहीं बोल सकता। बट गाड़ी चलाते time I don't know why वहाँ पर मेरे को 66 के आसपास या फिर 60 के आसपास FPS drop देखने को मिला था। तो यह है मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस इस रोम के साथ। GAMING के लिए आप इसको ट्राई कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते, सो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट यूआई की ऑप्टिमाइजेशन वगैरह काफ़ी अच्छी है, ये एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अगर आप इसको GAMING के लिए ट्राई करना चाहते हो। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।